हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपनी चैनल Jyoti making में। मैं ज्योति आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आप सबको दो कलर में sweater का डिजाइन बताने वाली हूँ, जिसे आप किसी भी sweater में अप्लाई कर सकते हैं। बेबी का sweater हो या जेंट्स sweater हो, इसे किसी भी sweater में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं स्टार्टिंग करती हूँ ये खूबसूरत सा डिजाइन बनाना। ये देखिए दोस्तों, ये मैं थोड़ा सा एक सिलाई पर फंदे डाल दी हूँ और इसमें मैं डिजाइनिंग डालना स्टार्टिंग करती हूँ। तो आप यदि sweater में डालना चाहते हैं तो आप बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर के बाद ये डिजाइनिंग स्टार्टिंग कर लीजिए। तो ये डिजाइनिंग उल्टी साइड से स्टार्टिंग होगा, ये सीधा साइड है तो मैं उल्टी साइड से ये डिजाइनिंग स्टार्टिंग करती हूँ।
ये देखिए
दोस्तों, ये मैं उल्टी साइड से आ चुकी हूँ और मैं उल्टी साइड से इसमें दूसरा कलर डालती हूँ। ये मैं दूसरा कलर यहाँ ले ली हूँ और मैं स्टार्टिंग करती हूँ ये डिजाइन बनाना। तो ये दूसरे कलर से क्या करना है, पांच फंदा उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पांच फंदा उल्टा बना लेती हूँ, दो, तीन, चार और ये पांच। ये मैं पांच फंदा यहाँ उल्टा बना ली हूँ। ये मैं पांच फंदा यहाँ उल्टा बना ली हूँ और एक फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है और पांच फंदा फिर उल्टा बना लेना है। ये मैं पांच फंदा उल्टा बना ली हूँ। फिर मैं एक फंदे को ऐसे ही निकाल लेती हूँ। मैं एक फंदा ऐसे ही निकाली हूँ और फिर मैं पांच फंदा उल्टा बना लेती हूँ। बस इसी तरह से उल्टी सिलाई, पूरी सिलाई इसी तरह से कंप्लीट कर लेना है। पांच फंदे उल्टा बनाना है और एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है। तो ये मैं पांच फंदा उल्टा बना ली हूँ। फिर मैं एक फंदे ऐसे ही निकाल ली हूँ और फिर मैं पांच फंदे उल्टा बना लेती हूँ और एक फंदे ऐसे ही निकाल लेती हूँ। इसी तरह मैं पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ।
ये देखिए
दोस्तों, ये मैं उल्टी साइड से टोटल फंदे को मैं इसी तरह से बना के कंप्लीट कर ली हूँ। अब मैं सीधी साइड से आ चुकी हूँ। तो सीधी साइड से क्या करना है, फर्स्ट फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है, धागा आगे करना है और पांच फंदा उल्टा बना लेना है। जो मैं उल्टी साइड से पांच फंदे को उल्टा बनाई थी उसे भी सीधी साइड से उल्टा ही बना लेना है। तो ये मैं सीधी साइड से भी उल्टा बना ली हूँ और धागा को पीछे करना है और ये फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है। फिर धागा आगे करना है और पांच फंदा उल्टा बना लेना है। तो दो, तीन, चार और ये पाँच ये पाँच फंदा मैं उल्टा बना ली हूँ, धागा पीछे, फिर एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है और फिर धागा आगे करना है और पाँच फंदा उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पाँच फंदे उल्टा बना लेती हूँ। फिर धागा पीछे करना है और एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है, फिर धागा आगे करना है और पांच फंदा उल्टा बना लेना है। बस इसी तरह से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। ये पांच फंदा उल्टा बनाना है और ये जो पीले वाला है इसे ऐसे ही निकाल लेना है, फिर पांच फंदा उल्टा, फिर ये फंदा को ऐसे ही निकाल लेना है और ये पांच फंदा उल्टा बनाना है। तो बस इसी तरह से मैं पूरी सिलाई कंप्लीट कर ली। ये देखिए दोस्तों, ये मैं यहाँ दो सिलाई कंप्लीट कर ली हूँ और फिर मैं उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। उल्टी साइड से फिर क्या करना है, फिर पांच फंदे को उल्टा बनाना है। तो ये मैं पांच फंदे उल्टा बना लेती हूँ। ये मैं पांच फंदे उल्टा बना ली हूँ और इस फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है और फिर पांच फंदा उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पांच फंदे उल्टा बना लेती हूँ और इस फंदे को, ये पांच फंदे मैं यहाँ उल्टा बना ली हूँ और इस फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है। बस उल्टी साइड से, इसी साइड से बस मैं इसी तरह से पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। पांच फंदे उल्टा बना के फिर ये पीले वाले फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है, फिर पांच फंदे उल्टा, इस फंदे को ऐसे ही, बस इसी तरह से मैं पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। तीसरी सिलाई तो फिर मैं आपको चौथी सिलाई में बताती हूँ क्या करना ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैं तीन सिलाई कंप्लीट कर ली हूँ।
यहाँ है।
अब मैं यहाँ चौथी सिलाई में आ चुकी हूँ। चौथी सिलाई में क्या करना है, ये साइड वाले फंदे को सीधा बना लेना है, फिर धागा आगे करना है और ये पांच फंदा जो है इसे पांच फंदे को उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पांच फंदे को उल्टा बना लेती हूँ। ये मैं पांच फंदे को उल्टा यहाँ बना ली हूँ। फिर धागा को पीछे करना है, एक फंदा सीधा बना लेना है। ये मैं एक फंदे यहाँ सीधा बना ली हूँ। फिर धागा आगे, पांच फंदा उल्टा, फिर धागा को पीछे करना है। ये पांच फंदा मैं यहाँ उल्टा बना ली हूँ। फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे, पांच फंदा यहाँ उल्टा, फिर एक फंदा ये सीधा, फिर पांच फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा और पांच फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर पांच फंदा उल्टा। बस इसी तरह से ये मैं चौथी सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं आपको पांचवी सिलाई में दिखाती हूँ क्या करना है।
ये देखिए दोस्त
तो ये मैं यहाँ चार सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ। अब मैं यहाँ पांचवी सिलाई में आई हूँ। तो पांचवी सिलाई में उल्टी साइड से मैं आपको दिखाती हूँ क्या सिलाई में अब क्या करना है।
पांचवी करना है।
ये नीचे वाला जो धागा है इससे पांच फंदा उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पांच फंदा उल्टा बना लेती हूँ। दो, तीन, चार और ये पाँच। ये पाँच फंदा मैं यहाँ उल्टा बना ली हूँ और एक फंदे ऐसे ही निकाल लेना है और पाँच फंदा फिर उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पाँच फंदे उल्टा बना लेती हूँ। तीन, चार और ये पाँच। ये पाँच फंदा मैं यहाँ उल्टा बना ली हूँ और एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है। फिर पाँच फंदा यहाँ उल्टा बना लेना है। तो ये मैं पाँच फंदे यहाँ उल्टा बना ली हूँ और एक फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है। बस पाँच फंदा उल्टा, एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है। इसी तरह पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। तो ये मैं पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेती दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों,
ये मैं यहाँ पांच सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ। बस इसी तरह से ये डिजाइन ऊपर बनते जाएगा। ये चार सिलाइयों में एक डिजाइन ये बन के कंप्लीट हो चुका है और ये मैं पांचवी सिलाई में आ चुकी हूँ। एक बार पुनः मैं फिर आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे बनाना है। फर्स्ट फंदे को क्या करना है, ये छठी सिलाई है तो फर्स्ट फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है, फिर धागा को आगे करना है और ये पांच फंदा उल्टा बना लेना है और ये लाल कलर का जो फंदा है इसे ऐसे ही निकाल लेना है। पांच फंदा फिर उल्टा, एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है, पांच फंदा उल्टा और एक फंदा ऐसे निकाल, इसी तरह से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। तो ये मैं पूरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये सीधी साइड से मैं पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर चुकी हूँ। अब मैं यहाँ उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। उल्टी साइड से फिर क्या करना है, पांच फंदे को उल्टा बनाना है, फिर एक फंदा ये जो है इसे ऐसे ही निकाल लेना है, फिर पांच फंदा उल्टा, एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है, फिर पांच फंदा उल्टा, एक ऐसे ही निकाल लेना है। बस इसी तरह से पूरी सिलाई यहाँ उल्टी साइड से कंप्लीट कर लेना है। तो ये मैं उल्टी साइड से पूरी सिलाई इसी तरह मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं पुनः आपको सीधी साइड से दिखाती हूँ क्या करना है।
ये देखिए
ये दोस्तों, ये मैं यहाँ उल्टी साइड से मैं पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर चुकी हूँ। अब मैं यहाँ सीधी साइड से आ चुकी हूँ। अब सीधी साइड से क्या करना है, ये फर्स्ट फंदा जो है दूसरे कलर का इसे सीधा बना लेना है। तो इसे मैं यहाँ सीधा बना ली हूँ। फिर धागा आगे करना है और पांच फंदा उल्टा बना लेना है। ये मैं पांच फंदे उल्टा बना ली हूँ। फिर धागा को पीछे करना है और ये लाल वाला जो फंदा है इसे सीधा बना लेना है। तो इसे मैं सीधा बना ली हूँ। फिर धागा आगे, पांच फंदा उल्टा बनाना है, तीन, चार और ये पाँच। ये पाँच फंदा मैं यहाँ उल्टा बना ली हूँ। फिर धागा को पीछे करना है, एक फंदा सीधा बना लेना है, फिर धागा आगे और पांच फंदा उल्टा बना लेना है। बस इसी तरह से पांच धागा आगे करके पांच फंदा उल्टा बनाना है, फिर धागा पीछे करना है, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे, पांच फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे, पांच फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे, पांच फंदा उल्टा। बस इसी तरह से पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेना है। तो ये मैं पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं पुनः आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए दोस्त।
तो ये यहाँ दो डिजाइनिंग बन के कंप्लीट हो चुका है। ये कितना सुंदर सी डिजाइन लग रहा है। अब इसी तरह से ये डिजाइन ऊपर बनते जाएगा। उल्टी साइड से क्या करना है, ये नीचे में जो जिस कलर का धागा है उस कलर के धागे से पांच फंदा उल्टा बनाना है और एक फंदा ऐसे ही निकाल लेना है। पांच उल्टा और एक ऐसे ही निकाल लेना है, फिर पांच उल्टा और एक ऐसे ही निकाल लेना है। बस इसी तरह से ये डिजाइन बनते जाएगा। उल्टी साइड से ये डिजाइनिंग स्टार्टिंग करना है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर और कितना ही प्यारा सा ये डिजाइन लग रहा है। बस इसी तरह से ये आप डिजाइन बनाते जाइए। इसे किसी भी sweater में अप्लाई कर सकते हैं। गर्ल बॉयज आप कोई भी sweater में ये अप्लाई कर सकते हैं। इसे ब्लाउज भी बना सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत ऐसा sweater का डिजाइन है। तो आप भी एक बार बनाइए और ट्राई कीजिए। यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। यदि आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आपको ये मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.